स्त्री रात दिन आपके प्यार के लिए तड़पेगी। लहसुन का बहुत ही पावरफुल और महाशक्तिशाली टोटका, महाशक्तिशाली अमल। भक्तों, यदि आप वशीकरण कर करके थक चुके हैं और सफलता नहीं मिल पा रही है तो आज हम आपके लिए बहुत ही पावरफुल और महाशक्तिशाली टोटका, महाशक्तिशाली उपाय आज हम आपको बताएंगे, जिसको यदि आप कर लेते हैं तो उस स्त्री या पुरुष को जिसके लिए भी आप यह विधि करेंगे वह हमेशा हमेशा के लिए आपके प्यार में तड़पेगी, दिन रात आप ही के बारे में सोचेगी, आपसे बेइंतहा प्यार करने लगेगी। जी हाँ भक्तों, यदि आप वशीकरण कर करके थक चुके हैं और सफलता नहीं मिल पा रही है तो आज हम आपके लिए लहसुन का बहुत ही पावरफुल और महाशक्तिशाली टोटका आज हम आपको बताएंगे, जिसको करके आप किसी भी स्त्री पुरुष, किसी भी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, पति पत्नी या किसी का भी आसानी से वशीकरण कर सकते हैं और उस स्त्री या पुरुष को अपनी मोहब्बत में बेचैन कर सकते हैं, हमेशा हमेशा के लिए उसको अपने प्यार में तड़पा सकते हैं। यह प्यार में जीत हासिल करने का बहुत ही पावरफुल और महाशक्तिशाली टोटका है। वैसे तो यह बहुत प्रसिद्ध टोटका है, लेकिन जिस तरह से आज हम आपको बता रहे हैं उस तरह से आपको अभी तक किसी ने नहीं बताया होगा, क्योंकि बहुत कम लोग, बहुत कम तांत्रिक लोग, बहुत कम बाबा लोग इस विधि को जानते हैं। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि कैसे और किस प्रकार से आपको इसको करना है। कोई भी स्त्री पुरुष किसी के लिए भी घर बैठे खुद से इस विधि को कर सकता है। मात्र दो लहसुन की कली से आप किसी को भी अपनी मोहब्बत में बेचैन कर सकते हैं, अपनी मोहब्बत में उसको तड़पा सकते हैं। तो भक्तों, इसके लिए आपको क्या करना है, कैसे करना है, सबसे पहले दो लहसुन की आपको कली लेनी है, ठीक है, और जिसको भी आप अपने वश में करना चाहते हैं, ठीक है, जिसे भी आप अपने वश में करना चाहते हैं उसकी मनो मन दिलो दिमाग में एक छवि सी बसा लेनी है। और सबसे पहले लहसुन पर उसका नाम लिखना है, जैसे उसका नाम रुबीना है तो आपको इस प्रकार से नाम लिख देना है। यह नाम हमने अंग्रेजी में लिखा है, आप नाम अपनी मातृभाषा में लिख सकते हैं, ठीक है, आप अपनी भाषा में नाम को लिख सकते हैं। दूसरा, दूसरी इस पर आपको अपना नाम लिखना है, जैसे कि आपका नाम रोहन है तो आपको इस पर रोहन लिख देना है।
रोहन, ठीक है। इस पर भी हमने अंग्रेजी में नाम लिखा है, आप अपनी मातृभाषा में नाम को लिख सकते हैं। लिखने के बाद अब आपको क्या करना है, सुई धागा लेना है। धागा इसमें आप लाल काला कोई सा भी ले सकते हैं। आपको सुई और धागा ले लेना है। अब इसको इस तरह से नाम को प्रो देना है, इस प्रकार से। रुबीना वाला पहले, फिर अपने नाम वाला, इस प्रकार से दोनों को एक दूसरे के सामने नाम को रखना है। और इस प्रकार से आपको पिरोने के बाद इस प्रकार से माला इसकी बना लेनी है, ठीक है। इस प्रकार दोनों को एक दूसरे में पिरो देना है। अब आपको क्या करना है, इसको धागे को लेना है और अपनी कलाई पर इस प्रकार से बांध लेना है। यह उपाय आपको रात्रि के समय करना है, जब भी आप सोने के लिए जाए, और अपनी कलाई पर इस धागे को बांध करके सो जाना है। सात बार इसके ऊपर फूंक मारनी है, अपने प्यार का नाम लेकर के सात बार इसके ऊपर फूंक मारनी है। और एक मंत्र हम बता रहे हैं, इस मंत्र को आपको बोलना है। ओम ह्रीम क्लीम त्रीम हुम फट स्वाहा। इक्कीस बार आपको इस मंत्र को बोलना है। ओम ह्रीम क्लीम त्रीम हुम फट स्वाहा। इक्कीस बार मंत्र बोलने के बाद सात बार इसके ऊपर फूंक मारे और इसको अपनी कलाई पर बांध करके सो जाना है। अगली सुबह जब आप उठेंगे, इसको आपको लहसुन को निकालना है, धागे को बंधे रहने देना है। लहसुन को ऐसे ही खींचेंगे तो निकल जाएगा इसमें से। दोनों लहसुन की कली को लेना है आपको और बहते हुए जल में इसको प्रवाहित कर देना है। बस इतना सा कार्य आपको करना है और आप देखेंगे इतना कार्य करने के बाद वह स्त्री पुरुष तुरंत आपके मोहब्बत में बेचैन हो जाएगी, आपसे मिलने के लिए तड़प उठेगी।